नमस्कार दोस्तों, welcome to BYJU'S Government Exam Prep channel. दोस्तों आज हम लोग डेली Current Affairs में चर्चा करेंगे 17 फरवरी 2021 के विभिन्न समाचार पत्रों में से, जो कि आपके आगामी परीक्षा CHSL, combined graduate level, NTPC, intelligence bureau, CPOSI and other state services exam, इन सभी के लिए लाभदायक सिद्ध होगी। तो आइए एक एक करके चर्चा करते हैं आज के राष्ट्रीय मामलों में। Doctor Kiran Bedi removed as the lieutenant governor of Puducherry. दोस्तों जैसा कि पुदुचेरी आपको पता है यह एक केंद्र शासित प्रदेश है और यहाँ पर भी लेजिस्लेटिव असेंबली है। और दोस्तों पुदुचेरी में चार डिस्ट्रिक्ट हैं, यानी एक यनम है जो कि कहाँ है, आंध्र प्रदेश में है, याद रखना। और माहे जो है वह केरल में है, और दो जो हैं पुदुचेरी और काराईकल जिसे कहते हैं कारिकाल, ये दोनों तमिलनाडु में हैं। तो यानी कह सकते हैं कि यह SSC में आया हुआ प्रश्न है कि कितने राज्यों में स्थित है, तो यह एक दो तीन राज्यों में स्थित है। यहाँ पर फ्रांसीसियों का कब्जा हुआ करता था। फिर उन्नीस सौ चौवन पचपन में फ्रांसीसी यहाँ से छोड़कर गए और यह एक केंद्र शासित प्रदेश बना, और इसके बाद यह दिल्ली के साथ इसे केंद्र शासित प्रदेश में लेजिस्लेटिव असेंबली यानी विधानसभा या विधायिका की व्यवस्था की गई। दोस्तों यहाँ की जो उपराज्यपाल हैं किरण बेदी, पहली महिला आईपीएस अधिकारी जो कि पुदुचेरी के उपराज्यपाल के पद से इन्हें हटा दिया गया है। उनकी जगह तेलंगाना के राज्यपाल तमिलसाई सुंदरराजन को अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। किरण बेदी का कार्यकाल जो कि अभी समाप्त होने वाला था, 29 मई 2016 को उपराज्यपाल इन्हें नियुक्त किया गया था। हालांकि उपराज्यपाल या राज्यपाल के संदर्भ में अगर बात की जाए तो राष्ट्रपति इसे जब चाहे तब वापस बुला सकता है, चूंकि यह राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत होता है, यह ध्यान रखेंगे। तो इस तरह से पुदुचेरी विधानसभा में कांग्रेस के 10 सदस्य और डीएमके के 3, ऑल इंडिया एनआर कांग्रेस के 7, एआईडीएमके के 4, बीजेपी के 3 और एक निर्दलीय विधायक हैं। तो कांग्रेस के 4 विधायकों ने इस्तीफा दिया है, जबकि एक विधायक को अयोग्य ठहराया गया है, जिसकी वजह से कांग्रेस अल्पमत में आ गई है। तो वहां पर कांग्रेस के मुख्यमंत्री नारायण स्वामी ने यह मांग उठाई कि इन्हें हटाया जाए। यही कारण है कि राष्ट्रपति ने इन्हें हटा दिया है। तो इस तरह से बहुमत का आंकड़ा जो यहाँ पर है वह 15 का है, यहाँ पर 30 जो है विधानसभा सीटों की संख्या है। तो यहाँ पर अब जो है विश्वास मत हासिल अब करना होगा। विपक्ष विरोध कर रहा है, कि अब यहाँ पर जैसे कि अब नारायण स्वामी को फिर से विश्वास मत हासिल करना पड़ेगा। हालांकि अभी अप्रैल में मई तक, अप्रैल मई तक यहाँ पर चुनाव होने की बात चल रही है, यानी इसका कार्यकाल मई में पूरा हो रहा है, तो उससे पहले ही जून में पूरा होगा, इससे पहले ही यहाँ पर चुनाव की बात चल रही है। तो ऐसे में हो सकता है कि पहले ही चुनाव करा लिए जाएं, सरकार गिर सकती है यहाँ की, चूंकि अल्पमत में आ गई है। हालांकि नारायण स्वामी कह रहे हैं कि हम विश्वास मत हासिल करेंगे, ऐसे में इनको उपराज्यपाल को यहाँ से हटाया गया है। तो यह खबर है, ध्यान रखेंगे दोस्तों। और पुदुचेरी के बारे में हमने आपको बता ही दिया, यहाँ की विधानसभा सीटों की संख्या 30 है, यह ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट है complete ban on plastic polythene carry bag in Uttarakhand. दोस्तों उत्तराखंड जैसा कि आप देख रहे हैं कि वहां पर प्रकृति का कहर जारी है, तो इसमें इस बात को संदर्भ में लेते हुए, संज्ञान में लेते हुए उत्तराखंड सरकार ने यहां पर पॉलीथीन बैग पर पूरी तरह से बैन कर दिया है, क्योंकि पर्यावरण दृष्टि से संवेदनशील उत्तराखंड अब पॉलीथीन कैरी बैग के साथ ही थर्मोकोल व स्टायरोफोम से बने सिंगल यूज उत्पादों के उपयोग, उत्पादन और बिक्री पर प्रतिबंध कर दिया गया है। तो कैबिनेट में फैसला लिया है और इसमें अधिसूचना जारी कर दी है कि इसमें साफ कर दिया है कि तय नियमों के उल्लंघन की दशा में 100 से लेकर के 5 लाख रुपए तक का जुर्माना लगाया जाएगा। यदि कोई दूसरी बार भी इसका उल्लंघन करता है तो 2 गुना जुर्माना लगाया जाएगा। तो दिशा निर्देशों के क्रियान्वयन और जुर्माना आरोपित के लिए विभिन्न स्तरों पर अधिकारी नामित किए गए हैं। तो इस तरह से दोस्तों प्लास्टिक, थर्माकोल और स्टायरोफोम से बनी डिस्पोजल कटलरी, प्लेट ट्रे, कटोरे, कप, गिलास, इन सब का बेतहाशा उपयोग किया जा रहा है उत्तराखंड में। इसी को देखते हुए यहाँ के पारिस्थितिकी तंत्र इम्बैलेंस हो रहा है, प्रभावित हो रहा है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि जैसे कि यहाँ पर पहले भी बैन किया गया था, लेकिन मगर कोरोना काल के दौरान यहाँ के नियमों में शिथिलता प्रदान की गई। यही कारण है कि यहाँ पर स्थिति गंभीर रूप लेती जा रही है। तो अब प्लास्टिक अपशिष्ट को माइक्रोप्लास्टिक के लगातार बढ़ते खतरों को देखते हुए सरकार ने राज्य में प्लास्टिक, थर्माकोल एवं स्टायरोफोम के किसी भी आकार, मोटाई, माप या रंग के सिंगल यूज उत्पादों को प्रतिबंधित करने का निर्णय लिया है। तो इस तरह से कह सकते हैं कि इसके कारण जो प्रदूषण फैल रहा है, यहाँ का पारिस्थितिकी तंत्र अवक्रमित हो रहा है, उस पर अनूठी पहल है उत्तराखंड सरकार की और इस पर प्रतिबंध लगाने से और खासकर जुर्माना लगाया गया है। तो ऐसे में उत्तराखंड सरकार इस पर पूरी तरह से कह सकते हैं कि जागरूक है और लोगों को भी यह जागरूकता प्रदान करना चाहिए, आम लोगों को भी, कि हमें अपने राज्य को स्वच्छ और साफ रखना है। अब बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट जो खबर है, sardine fishes in crisis due to increasing population of jelly fish.
दोस्तों, जेलीफिश की बढ़ती आबादी से संकट में है सार्डिन मछलियां। तो प्रकृति में अनेक प्रकार के जीव जंतु पाए जाते हैं जो कि पारिस्थितिकी तंत्र के अनुरूप विकसित हुए हैं, लेकिन मनुष्य ने अपने विकास की अंधी दौड़ में इस पारिस्थितिकी तंत्र को पूरी तरह से तहस नहस कर दिया है, बल्कि वन्य जीवों एवं समुद्री जीवों के अस्तित्व पर भी खतरा पैदा कर दिया है। तो ऐसे में एक लिखित प्रश्न में उत्तर में विज्ञान और प्रौद्योगिकी तथा पृथ्वी विज्ञान मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन हैं, उन्होंने लोकसभा को सूचित किया कि समुद्री मत्स्य अनुसंधान संस्थान ने अपने अध्ययन में पाया है कि अरब सागर, यानी दोस्तों यहां पर देख सकते हैं ये क्या है, अरब सागर है, ये बंगाल की खाड़ी है। तो अरब सागर में पाए जाने वाले, यानी कह सकते हैं कि अरब सागर में जो बढ़ते तापमान के कारण जेलीफिश की संख्या में वृद्धि हुई है। जेलीफिश की तेजी से बढ़ती संख्या बड़े पैमाने पर सार्डिन मछलियों के लार्वा को खा रही है, जिससे कि उनकी संख्या में भारी कमी आ रही है। तो इससे इस अध्ययन से यह पता चल रहा है। तो अध्ययन में यह पाया गया कि मन्नार की खाड़ी कहाँ है दोस्तों, यहाँ है मन्नार की खाड़ी, इधर पाक स्टेट हो जाता है। तो मन्नार की खाड़ी और अंडमान निकोबार, अब देखिए ये वाला भाग बंगाल की खाड़ी और मन्नार की खाड़ी यहां पर बीच में पड़ जाता है। तो यहां पर देख सकते हैं कि द्वीप समूहों पर कोरल ब्लीचिंग की घटनाओं के साथ ही अधिकांश एल नीनो घटनाएं दर्ज हुई हैं। और एल नीनो घटनाएं दर्ज होने के, जब एल नीनो आता है तो क्या होगा, भारत में सूखा पड़ता है, तो ऐसे में इस समुद्र का भी तापमान बढ़ेगा। तो इस तरह से बढ़ते तापमान का संकेत देती हैं। तो आमतौर पर मछली की श्रेणी में गिनी जाने वाली जेली फिश, इसको जो है जेली फिश वास्तव में मूंगा और एनिमोन परिवार की सदस्य है और इस प्रजाति की गणना सबसे जहरीले समुद्री जीवों में की जाती है। तो जेली फिश की प्रजातियों में सबसे खतरनाक है लायंस मैन जेली फिश मानी जाती है। और जेली फिश मछली का अंडा, लार्वा के साथ साथ छोटी-छोटी मछलियों को भी अपना आहार बनाती हैं। तो अन्य अध्ययनों में भी यह पता चला है, खासकर न्यूजीलैंड के National Institute of Water and Atmospheric Research के एक अध्ययन के अनुसार जेलीफिश की बढ़ती संख्या समुद्र तटों पर पर्यटन गतिविधियों को भी यह प्रभावित करती है। इसके साथ ही वैज्ञानिक ये भी पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि इन सागरी प्रदूषण बढ़ने के बावजूद भी ग्लोबल वार्मिंग से महासागरों में जेलीफिश की संख्या क्यों बढ़ रही है, क्या कारण है, जबकि ग्लोबल वार्मिंग के कारण अधिकांश समुद्री जीवों का अस्तित्व संकट में है और ऐसे में जेलीफिश क्यों बढ़ रही है, इसका पता लगाने का प्रयास कर रहे हैं। तो ऐसे में हमारे देश के मंत्री हैं विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी तथा पृथ्वी विज्ञान मंत्री कौन है, डॉक्टर हर्षवर्धन ने। उन्होंने संसद में कहा कि समुद्री प्रजातियों के संरक्षण के लिए सरकार लगातार प्रयास कर रही है। पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय इस विषय पर बेहतर समझ बनाने के लिए वर्ष 2021 से 26 की अवधि के दौरान समुद्री जीव संसाधनों के सतत अध्ययन को जारी रखने का प्रस्ताव है। इसके साथ ही पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय का भौतिक प्रक्रियाओं के अध्ययन, जैव भू रासायनिकी तथा जैविक प्रक्रिया के कारण अरब सागर में होने वाली विभिन्न पारिस्थितिकी प्रतिक्रियाओं और विभिन्न समुद्री प्रजातियों के जैव सूचीकरण सहित समुद्री जीव संसाधनों के अध्ययन को भी जारी रखने का प्रस्ताव है, यानी यहाँ के। तो ये ध्यान रखेंगे दोस्तों, ये पॉइंट हमने इसमें दिया है। तो यहाँ पर ये सारे पॉइंट आप देख सकते हैं, इनको तीनों पॉइंट को जरूर नोट कर लीजिएगा। ये अरब सागर है, ये बंगाल की खाड़ी है। अब बढ़ते हैं दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय मामलों में first flying hybrid car approved in America. दोस्तों अमेरिकी परिवहन विभाग के अंतर्गत आने वाले फेडरल एविएशन एडमिनिस्ट्रेशन ने टेरा फुगिया ट्रांजिशन द्वारा तैयार हाइब्रिड ग्राउंड एयर व्हीकल को 160 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से उड़ान भरने की अनुमति दे दी है। इसी के साथ ही यह दुनिया की पहली उड़ने वाली कार बन गई है, इसे फ्लाइंग कार कहेंगे दोस्तों। तो टेरा फुगिया द्वारा तैयार इस व्हीकल को उड़ाने की अनुमति अब भी सिर्फ पायलटों और फ्लाइट स्कूलों को दी गई है। सड़कों पर इसे उड़ान भरने के लिए अनुमति मिलने में अभी एक साल का वक्त लग सकता है। इस कार के उत्पादन और सामान्य इस्तेमाल की जो अनुमति है 2022 में मिल सकती है। हालांकि इसको चलाने और उड़ान भरने वालों के पास ड्राइविंग लाइसेंस के साथ स्पोर्टर्स पायलट सर्टिफिकेट का होना अनिवार्य है। टेराफुगिया की इस कार में 100 हॉर्स पावर की ताकत है, जिसमें 912 IS support fuel injected engine है, जिससे यह 10,000 फुट की ऊंचाई तक 160 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से करीब 644 किलोमीटर तक उड़ान भर सकती है। इसमें हाइब्रिड इलेक्ट्रिक मोटर भी है। इस कार में एक साथ चार लोग बैठ सकते हैं। यह कार पूरी तरह से कंप्यूटराइज है, जिसमें जहां उतरना है उसकी जानकारी इसमें फीड करनी होगी। यह कार हवा में भी ट्रैफिक, खराब मौसम और प्रतिबंधित एयर स्पेस से बचाव करने में भी सक्षम है। अब बढ़ते हैं दोस्तों, India convenes meeting of SAARC and neighbouring countries regarding corona virus, Pakistan will also participate. दोस्तों कोरोना नामक महामारी, जैसा कि आप देख रहे हैं कि भारत वैश्विक स्तर पर लीडर के रूप में उभरा है, तो कोरोना नामक महामारी को लेकर भारत ने दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन, याद रखना इसका फुल फॉर्म भी आ जाता है, South Asia Association Regional Cooperation कहते हैं, समेत कई पड़ोसी देशों के साथ बैठक बुलाई है और यह बैठक 22 फरवरी को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए होगी। इस मीटिंग में पाकिस्तान को भी आमंत्रित किया गया है। इससे पहले भी कोरोना वायरस से लड़ने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगुवाई में बैठक हो चुकी है और इस बैठक में सभी देशों के हेल्थ एक्सपर्ट कोरोना वायरस संकट से निपटने के लिए अपने विचार साझा करेंगे, कैसे इससे बचाव किया जा सके, कैसे हम इससे अपने आप को बचाते हुए अपने देश का विकास कर सकें, अर्थव्यवस्था को अपने सुदृढ़ कर सकें, इन सब बातों पर चर्चा होगी। दोस्तों भारत कोरोना वायरस के खिलाफ लड़ाई में पड़ोसी देशों की लगातार मदद कर रहा है। नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी, जो कि हमारे देश के प्रधानमंत्री ने कहा, पहले हम अपने पड़ोसियों की मदद करेंगे, फिर अन्य देशों को कोरोना वैक्सीन मुहैया कराएंगे।
भारत ने श्रीलंका, नेपाल, बांग्लादेश, म्यांमार कई पड़ोसी देशों को कोरोना वैक्सीन की लाखों डोज पहुंचाया। भारत पिछले महीने श्रीलंका को कोरोना वैक्सीन की 5 लाख डोज, भूटान को 1.5 लाख, मालदीव को 1 लाख, नेपाल को 10 लाख, बांग्लादेश को 20 लाख, म्यांमार को 15 लाख और मॉरिशस को 1 लाख डोज भेंट के रूप में उपलब्ध कराया था। इसी तरह साउथ अफ्रीका को भी भेजा है। तो इस तरह से इससे पहले पिछले साल मार्च में कोविड 19 महामारी की शुरुआत में प्रधानमंत्री मोदी ने सार्क देशों की बैठक बुलाई थी और बैठक में सभी देशों ने कोरोना वायरस के खिलाफ एक साथ लड़ने पर सहमति जताई और इस मीटिंग बाद में सभी देशों ने सार्क इमरजेंसी फंड बनाया था, जिसमें भारत ने 10 मिलियन डॉलर का योगदान दिया था। सार्क सदस्यों में भारत के अलावा पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, मालदीव, श्रीलंका और नेपाल है। दोस्तों, अफगानिस्तान बाद में 2005 में जुड़ा था। दोस्तों 1985 में सार्क की स्थापना हुई थी और इसका हेडक्वार्टर काठमांडू में है। स्थापना जबकि ढाका में हुई थी, याद रखना। तो ये सारे देश हैं, ये जो है सार्क देश, इनका नाम याद रखिएगा। तो इस तरह से यहां से भी प्रश्न बन सकता है। अब बढ़ते हैं दोस्तों समाचारों में विभिन्न राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय व्यक्तित्व में। Indians are at the peak of power in 15 countries. दोस्तों, भारतीयों का नेतृत्व क्षमता धीरे धीरे पूरे विश्व में छा रही है। मैंने क्या कहा था कि भारत जनसंख्या वृद्धि दर यानी अधिक थी, विश्व का दूसरा सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश है। दोस्तों, भारत जो है जनसंख्या जो है विश्व में हर छठा व्यक्ति आपको भारतीय मिलेगा। ऐसे में यह आज देखिए कि ये ह्यूमन रिसोर्स हमारा एक तरह से देखा जाए तो जनसंख्या एक तरह से बात करें हम तो आज हमारे देश के लोग विश्व के विभिन्न देशों में विभिन्न क्षेत्रों में अपना परचम लहरा रहे हैं। तो इस तरह से आप देख रहे हैं पिक्चर्स में देख रहे हैं कमला हैरिस इतने पुराने लोकतंत्र विश्व के सबसे शक्तिशाली देश की उपराष्ट्रपति बनी है भारतीय मूल की। तो दोस्तों, भारतीय समुदाय के साथ काम करने वाली अमेरिकी संस्था इंडियाज पोरा ने भारतीय लीडर्स की सूची जारी की है। इन देशों में भारतीय भविष्य की पीढ़ियों के लिए ऐसी विरासत तैयार कर रहे हैं जो हमेशा काम आएगी। भारत के विदेश मामलात मंत्रालय के अनुसार विश्व बाकी देशों में तीन दशमलव दो जीरो करोड़ भारतीय मूल के लोग रहते हैं और सूची में शामिल लीडरों के पास 58.7 करोड़ लोगों का नेतृत्व है, सोचिए। और दोस्तों, वे जिन देशों से हैं उनकी कुल जीडीपी 203.5 लाख करोड़ रुपए की है और यह सूची विभिन्न देशों की सरकारी वेबसाइटों व सार्वजनिक जानकारियों व स्रोतों से तैयार की गई है। और इन 15 देशों में 200 भारतीय मूल के नागरिक अपनी नेतृत्व क्षमता और जनसेवा के बल पर ऊंचे पायदानों तक पहुंच गए हैं। 60 नागरिक तो कैबिनेट स्तर का पद हासिल किया हुआ है। संगठन के संस्थापक एम आर रंगास्वामी ने कमला हैरिस का उल्लेख करते हुए कहा कि विश्व के सबसे पुराने लोकतंत्र अमेरिका में पहली महिला एवं अश्वेत उपराष्ट्रपति भी भारतीय समुदाय से ताल्लुक रखती हैं और यह बेहद खास बात है। किसी देश का नेतृत्व करने वाले कैबिनेट मंत्री, सांसद, कूटनीतिक, केंद्रीय बैंकों के प्रमुख अधिकारी, वरिष्ठ नौकरशाह आदि को गिना जाता है। जैसे सुंदर पिचाई साहब को देख लीजिए, गूगल के चीफ हैं। तो इस तरह से अनेकों लोग विभिन्न पदों पर आज भारत का गौरव बढ़ा रहे हैं। तो यह जो है महत्वपूर्ण है। अब बढ़ते हैं बैंकिंग और वित्त संबंधी समाचारों में दोस्तों। Adani firm complete acquisition of Dighi port. तो दिघी पोर्ट जो है ये कहाँ है? महाराष्ट्र में है। महाराष्ट्र के रायगढ़ जिले के राजपुरी क्रीक के किनारे पर स्थित है। दोस्तों Adani ports and special economic zone ने 705 करोड़ रुपए में दिवालिया प्रक्रिया से गुजर चुकी दिघी पोर्ट लिमिटेड का अधिग्रहण कर लिया है। और ये कहाँ है? महाराष्ट्र में है दिघी पोर्ट। अभी मानचित्र में आगे हम दिखाएंगे। तो इसकी जो दूरी है मुंबई पोर्ट से 42 नॉटिकल माइल्स है और सड़क के रास्ते इसकी दूरी 170 किलोमीटर है। तो अडानी पोर्ट्स ने बताया है कि कंपनी इस पोर्ट को महाराष्ट्र के लिए वैकल्पिक गेटवे के तौर पर विकसित करने में 10,000 करोड़ रुपए से ज्यादा का निवेश करेगी। दिघी पोर्ट APSEZ के बैनर तले आने वाला बारहवां पोर्ट बन गया है दोस्तों। तो यह भी काफी महत्वपूर्ण खबर है, याद रखेंगे। तो इस तरह से APSEZ के होल टाइम जो डायरेक्टर हैं और सीईओ करण अडानी ने कहा कि डीपीएल के सफल अधिग्रहण ने अडानी पोर्ट के बंदरगाहों को बनाने के लक्ष्य में एक नया कीर्तिमान जोड़ दिया है, जिसमें भारत के पूरे आर्थिक क्षेत्र में सर्विस कवरेज बढ़ेगा। और अडानी पोर्ट्स दिघी पोर्ट को विश्व स्तरीय इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ मल्टी कार्गो पोर्ट में विकसित करने के लिए कितना 10,000 करोड़ रुपया निवेश कर रही है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि कंपनी ने यह भी कहा है कि पोर्ट से APSEZ को महाराष्ट्र में ग्राहकों की सेवा करने में मदद मिलेगी, जिससे बड़े औद्योगिक क्षेत्र और मुंबई और पुणे क्षेत्रों का विकास भी शामिल है। दोस्तों यह तो रही खबर, थोड़ा सा आइए मानचित्र में देख लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये रायगढ़ का डिस्ट्रिक्ट है, ये दीघी पोर्ट है और, और भारत के बड़े बंदरगाहों की यहीं चर्चा कर लिया जाए तो कांडला पोर्ट एक ज्वारीय बंदरगाह है, इसका नाम बदलकर दीनदयाल उपाध्याय बंदरगाह हो गया है। दोस्तों याद रखना, मुंबई पोर्ट जो कि भारत का सबसे बड़ा और बिजिएस्ट पोर्ट है, इसके भार को कम करने के लिए जवाहरलाल नेहरू पत्तन का भी निर्माण महाराष्ट्र में किया गया और यह आधुनिक सुख सुविधाओं से सुसज्जित यानी मॉडर्न फैसिलिटीज यहाँ सभी पाई जाती हैं जेएनपीटी में। दोस्तों उसके बाद मार्मुगाओ बंदरगाह गोवा में है और यहाँ पर मंगलौर पोर्ट, इसे पत्तन, बंगलौर को पोर्ट सिटी के नाम से जाना जाता है, पत्तन नगर के नाम से जाना जाता है। और यहाँ पर कोची बंदरगाह है जो कि केरल में है।
और यहीं पर जो है तूतीकोरिन बंदरगाह, इसका नाम ओवी चिदम्बरनार हो गया है। इंदौर पोर्ट है, इसका नाम कामराज पोर्ट है। चेन्नई पोर्ट जो कि सबसे प्राचीनतम या सबसे पुराना बंदरगाह है, पहला इलेक्ट्रॉनिक पोर्ट है ये। और दोस्तों विशाखापट्टनम बंदरगाह जो कि भारत का सबसे डीपेस्ट पोर्ट है, याद रखिएगा। और पारादीप बंदरगाह यह उड़ीसा में है। हल्दिया और कोलकाता बंदरगाह यह पश्चिम बंगाल में स्थित है। और तेरहवां बड़ा बंदरगाह जो है वह पोर्ट ब्लेयर है, जो कि अंडमान निकोबार की राजधानी में अवस्थित है, जो राजधानी का नाम ही है पोर्ट ब्लेयर। अब बढ़ते हैं पुस्तकें और पुरस्कारों में। आज हम ज्ञानपीठ अवार्ड के बारे में चर्चा करेंगे दोस्तों। तो ज्ञानपीठ अवार्ड कह सकते हैं कि इस भारतीय साहित्य जगत का सर्वोच्च सम्मान है। इसकी स्थापना 1961 में भारतीय ज्ञानपीठ के संस्थापक श्री साहू शांति प्रसाद जैन के पचासवें जन्म दिवस की शुरुआत पर हुई थी। 1961 के बाद पुरस्कार के स्वरूप को निर्धारण करने के लिए फिर 1965 में पहले ज्ञानपीठ पुरस्कार का निर्णय लिया गया। और दोस्तों पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार मलयालम कवि जी शंकर कुरूप को, ये बहुत बार एग्जाम में आया हुआ है, इसे ध्यान रखिएगा। और दोस्तों यह 22 भाषाओं यानी हमारे जो संविधान की जो कॉन्स्टिट्यूशनल लैंग्वेजेस है और संविधान की किस अनुसूची में है, आठवीं अनुसूची में भाषाएं हैं। जब संविधान लागू हुआ तो 14 भाषाएं थी, फिर एक जुड़ी 21वें संविधान संशोधन के तहत, फिर तीन जुड़ी इकहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत और फिर चार जुड़ी बानवेवें संविधान संशोधन के तहत। अब वर्तमान में 22 संवैधानिक भाषाएं हैं। तो इन भाषाओं में से किसी एक भाषा के राइटर को यह पुरस्कार मिलता है। दोस्तों पुरस्कार में 11 लाख रुपए की धनराशि, प्रशस्ति पत्र और वाग्देवी की कांस्य प्रतिमा दी जाती है। और एक साल लेट रहता है तो इसलिए 2019 का याद रखिएगा, मलयालम कवि अक्कितम अच्युतन नंबूदरी को पचपनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला। अभी नवंबर 2020 में इन्हें दिया गया। तो ये ध्यान रखेंगे, जैसे कि शुरू में यह जो अवार्ड की राशि हुआ करती थी एक लाख रुपए हुआ करती थी, फिर बाद में 2005 में सात लाख रुपया कर दिया गया, फिर 2012 में बढ़ाकर इसकी राशि को 11 लाख रुपया कर दिया गया दोस्तों। तो ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं खेल समाचारों में। ऑस्ट्रेलियन ओपन चल रहा है, ऐसे ही छोटी-छोटी खबरें बताएंगे। जिस दिन कंप्लीट हो जाएगा पूरी तरह से इसके बारे में एक-एक पॉइंट हम पूरा सिनॉप्सिस टाइप का बनाकर दे देंगे। तो दुनिया के शीर्ष रैंकिंग वाले टेनिस खिलाड़ी नोवाक जोकोविच, इनका नाम तो जानते होंगे, सर्बियाई खिलाड़ी हैं, ने ऑस्ट्रेलियाई ओपन के क्वार्टर फाइनल में यहां अलेक्जेंडर ज्वेरेव को हराकर नौवीं बार इस ग्रैंड स्लैम खिताब को जीतने की ओर अपना मजबूत कदम बढ़ा दिया है। सेरेना 2017 में चैंपियन बनने के बाद पहली बार इस टूर्नामेंट के सेमीफाइनल में पहुंची हैं। उनका सामना होगा नाओमी ओसाका से। ये कहां की हैं? जापान की हैं। सेरेना रिकॉर्ड की बराबरी करने वाली चौबीसवें महिला एकल ग्रैंड स्लैम खिताब से इस टूर्नामेंट से मात्र दो कदम यानी दो जीत दूर हैं, तो यह भी ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों, Orissa chief minister lays foundation of country's largest hockey stadium in Rourkela. Orissa के मुख्यमंत्री कौन हैं?
नवीन पटनायक हैं दोस्तों। तो सुंदरगढ़ जिले की एक दिवसीय यात्रा के दौरान यहाँ देश के सबसे बड़े हॉकी स्टेडियम की नींव रख दी है। और स्टेडियम का नाम क्या है? मशहूर स्वतंत्रता सेनानी बिरसा मुंडा के नाम पर रखा जाएगा। पुरुषों का जो 2023 का विश्व कप है हॉकी का, वह भारत में ही हो रहा है। तो मैच भुवनेश्वर के कलिंगा स्टेडियम के साथ यहां भी खेले जाएंगे। और करीब 20,000 की दर्शक क्षमता वाला यह स्टेडियम बीजू पटनायक तकनीक विश्वविद्यालय के परिसर में बनेगा, तो ये भी ध्यान रखेंगे दोस्तों। अब बढ़ते हैं, let us talk about some important fact में। कल हम लोगों ने अरुणाचल प्रदेश की बात की थी, एक जगह थोड़ा सा गलती हो गई थी, इसके लिए बहुत बहुत सॉरी। चूंकि 2011 के आंकड़ों के आधार पर भारत में सबसे कम जनसंख्या घनत्व अरुणाचल प्रदेश का है, ये तो हमने बताया था। और दोस्तों याद रखना, अरुणाचल प्रदेश का 2001 में 13 था और बढ़ करके यह 17 हो गया है, याद रखना 17, तो वर्तमान में 17 है, तो उसको ठीक कर लीजिएगा। आज बात करेंगे हम लोग उसी के पड़ोसी राज्य नागालैंड की। तो दोस्तों नागालैंड का जो क्षेत्रफल है सोलह हजार पांच सौ उन्यासी वर्ग किलोमीटर, यानी 16,579 स्क्वायर किलोमीटर में यह फैला हुआ है। Area wise twenty fifth state in India and its population is 19, यहां पर आप देख सकते हैं उन्नीस लाख अस्सी हजार छह सौ दो अकॉर्डिंग टू 2011 सेंसस। और दोस्तों यह भारत का एकमात्र ऐसा राज्य है जहां पर जनसंख्या वृद्धि दर घटी है। सोचिए वर्ष 2001 में यहां 10 की वृद्धि दर जो थी 64% थी और 2011 में घटकर माइनस सिक्स जीरो परसेंट हो गई। सोचिए माइनस पॉइंट सिक्स जीरो परसेंट, तो कितना बड़ा परिवर्तन हुआ है। और दोस्तों यहां पर याद रखना दोस्तों, प्रतिशतता के आधार पर सबसे अधिक क्रिश्चियन आबादी पाई जाती है। तो इस तरह से जनसंख्या के आधार पर 24वां स्थान, क्षेत्रफल के आधार पर 25वां स्थान है। और यहाँ का जो पॉपुलेशन डेंसिटी है 119 पर वर्ग किलोमीटर। और दोस्तों यहाँ का जो सेक्स रेशियो है 931 अपान थाउजेंड है। और दोस्तों यहाँ का लिटरेसी रेट, जो औसत हमारा भारत का राष्ट्रीय औसत साक्षरता दर कितनी है, 73% है, और यह जो है यहाँ 80.11% है। यहाँ के मुख्यमंत्री टी आर जेलियांग है। जेलियांग वहाँ ट्राइब्स भी होती है, आगे चर्चा करेंगे। गवर्नर यहाँ के पद्मनाभ आचार्य जी हैं। विधानसभा सीटों की संख्या 60 है, लोकसभा सीट 1 है, राज्यसभा भी 1 सीट है। और दोस्तों यहाँ की राजधानी कोहिमा है। यहाँ मानचित्र में आप देख सकते हैं अरुणाचल प्रदेश की सीमा को स्पर्श कर रहा है, म्यांमार की सीमा को स्पर्श कर रहा है, असम की सीमा को स्पर्श कर रहा है और मणिपुर की सीमा को स्पर्श कर रहा है। और इसका राज्य पशु जो है मैथुन है और राज्य पक्षी है ब्लीथ ट्रेपागन। और राज्य का जो फूल है फ्लावर, स्टेट फ्लावर रोडोडेंड्रॉन है, ध्यान रखना रोडोडेंड्रॉन। और इसका जो स्टेट ट्री है वो ऑल्डर है। और दोस्तों 1 दिसंबर 1963 को यह असम से अलग राज्य बना था, दोस्तों याद रखेंगे। और इसका राज्य दिवस 1 दिसंबर है। यहाँ की स्टेट लैंग्वेज इंग्लिश है। और 1 दिसंबर उन्नीस को नागालैंड को पूर्ण राज्य का दर्जा मिला था। यह भी ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण बिंदु है। और दोस्तों यहाँ के एक एक करके हम पॉइंट्स थोड़ा सा, तो अब नागालैंड के बारे में मानचित्र में यहाँ पर दिया है, उत्तर में अरुणाचल प्रदेश, पश्चिम में आसाम, दक्षिण में मणिपुर और पूर्व में म्यांमार अवस्थित है। ऐसा आपने मानचित्र में देखा है। नागालैंड ब्रह्मपुत्र घाटी और बर्मा के बीच पहाड़ी इलाकों की एक सकरी पट्टी में बसा हुआ है। नागालैंड की सबसे ऊंची चोटी जो है सारामती है, three nine three two six nine metre ऊंची है, जो कि नागा पहाड़ी, पटकोई बुम की पहाड़ियां यहीं नागालैंड में स्थित हैं। दोस्तों राज्य में झांकी, मेलक, दोयोंग, दीखू, तीजू, धनसिरी, ये ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है, यहाँ की प्रमुख नदियां हैं। यहाँ पर एक झील भी है, उसका नाम लेचाम झील है, याद रखना। और यहाँ की 68% पॉपुलेशन किस पर आधारित है? Depend on agriculture. दोस्तों यह भी ध्यान रखिएगा। नागा लोगों का संपर्क 12वीं 13वीं शताब्दी में अहोम लोगों से हुआ था। 19वीं शताब्दी में यह क्षेत्र ब्रिटिश शासन के आधिपत्य में आ गया था। और दोस्तों 1944 की बात है, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान अंग्रेज और भारतीय सेनाओं ने मिलकर बैटल ऑफ कोहिमा में जापान सेनाओं को पराजित किया था। 1957 तक नागा हिल्स त्वेन सांग नाम से जानी जाती थी और 61 में नागा हिल त्वेन सांग का नाम बदल के नागालैंड किया गया और इस तरह से 1 दिसंबर को नागालैंड को पूर्ण राज्य का दर्जा मिल गया। दोस्तों इस राज्य का 20% हिस्सा घने जंगलों से घिरा हुआ है और यहाँ पर जो बताया नहीं कि यहाँ के प्रमुख जो चावल, दाल, ज्वार, मक्का, यहाँ पर जो खनिज पाए जाते हैं, चूना पत्थर, स्लेट, लौह, तांबा, ग्रेनाइट आदि खनिज यहाँ निकाले जाते हैं। नागालैंड में हथकरघा, हस्तशिल्प, चीनी सीमेंट, टीवी सेट, ईंट, रेशम सहित कई उद्योग यहाँ स्थापित हैं। नागालैंड की साक्षरता दर हमने बता ही दिया। और यहाँ पर महत्वपूर्ण है यहाँ का जो राष्ट्रीय राजमार्ग 365 किलोमीटर है। दोस्तों पहाड़ी क्षेत्र है ना, और यहाँ पर करीब 26,021 किलोमीटर कुल सड़कों की यहाँ की लंबाई है। यहाँ से 8 प्रादेशिक राजमार्ग गुजरते हैं और 5 राष्ट्रीय मार्ग गुजरते हैं। दोस्तों रेल लाइन की कुल लंबाई मात्र 13 किलोमीटर, जिसमें 11 किलोमीटर ब्रॉड गेज और 2 किलोमीटर मीटर गेज है। ध्यान रखना दोस्तों, रेलों में जैसे नेटवर्क है broad gauge, narrow gauge, metre gauge, तो नैरो गेज 0.67 मीटर होता है और यह ब्रॉड गेज याद रखना 1.67 और मीटर गेज 1 मीटर का होता है। और एकमात्र रेलवे स्टेशन हवाई अड्डा है दीमापुर में है। दोस्तों इसका प्रमुख शहर भी है। तो यहाँ पर दीमापुर 7 किलोमीटर, कोहिमा से 70 किलोमीटर की दूरी पर है। और यहाँ की संस्कृति, यहाँ पर संगीत एवं नृत्य राज्य के जनजीवन के मूलभूत अंग हैं। नागा संस्कृति में नृत्य हर वर्ष उत्सव का महत्वपूर्ण मतलब महत्वपूर्ण हिस्सा है, कह सकते हैं। हर त्योहार पर दावत, नाच गाना, उल्लास होता है दोस्तों। और यहाँ के जो मेन त्योहार हैं, त्योहारों में सेकेरेनी, माओत्सु, तोकू, एंगोमा, तुलनी शामिल हैं। दोस्तों नागालैंड सरकार ने सन 2000 से हॉर्नबिल उत्सव को आयोजन शुरू किया था, जो कि हर वर्ष 1 से 7 दिसंबर को लगता है। हॉर्नबिल उत्सव का यहाँ की चिड़िया हॉर्नबिल के नाम से रखा गया है, जो कि यहाँ का राज्य पक्षी भी है। हॉर्नबिल उत्सव में नागालैंड की संस्कृति की झलक दिखती है दोस्तों। और नागालैंड में 16 मुख्य जनजातियां पाई जाती हैं, जैसे कि कोन्याक, अंगामी, आओस, लोथा, सुमी, बताया चेकसेंग, चंग, दिमसा, कचारी, खियनिंगम, लोथा, संगटेम, सुमी, सू, कुकी, जेलियांग, ये सब जनजातियां हैं। और ये कोयांग, आगामी, अंगामी, ये सब बड़ी जातियां हैं। यहाँ हेड हंटर्स पाए जाते हैं, यह भी ध्यान रखेंगे दोस्तों। तो इस तरह से यहाँ के जो पर्यटक स्थल हैं, जैसे कोहिमा राजधानी ही है, दीमापुर यहाँ का जो है इसको नागालैंड का प्रवेश द्वार और आर्थिक केंद्र के रूप में इसे जाना जाता है दोस्तों। इसी तरह से मोका कचुआंग, ये भी नागालैंड की सांस्कृतिक राजधानी है, मोको कचुआंग याद रखना। बोखा, लोथा जनजाति के निवास स्थान बोखा में आप जनजाति निवास को महसूस कर सकते हैं। इसी तरह से मोन भी है, एक लुभावनी जगह है, यहाँ लोग घूमने के लिए जाते हैं। तो यह इस तरह से आज हमने नागालैंड की चर्चा की। अब बढ़ते हैं आप लोगों के सेक्शन में, जो कि बहुत ही अच्छा उत्तर दे रहे हैं और लगभग सभी लोग सही उत्तर दे रहे हैं, ये सबसे बड़ी बात है। आज उत्तर देने वालों में है ब्रेन, शिवम चौधरी, रुपिंदर कौर, मधु आशुतोष, सत्यम चौधरी, राज रतन सिंह, सार्थक पाठक, सौरभ चौधरी, यस के, ऐश्वर्य के एस, मिली थिंकर, राजेश कुमार, सीमा गोगिया, ऋतुराज सिंह। इतने लोगों ने आज कमेंट और उत्तर दोनों दिए हैं। आशा करता हूं कि आज भी आप लोग ज्यादा से ज्यादा लोग उत्तर देंगे। दोस्तों आज आपके समक्ष पहला प्रश्न है, किरण बेदी को पुदुचेरी के उपराज्यपाल पद से हटा दिया गया है, उनके स्थान पर किसे अतिरिक्त प्रभार दिया गया है? तेलंगाना के राज्यपाल, आंध्र प्रदेश के राज्यपाल, गोवा के राज्यपाल या दिल्ली के उपराज्यपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने पॉलीथीन कैरी बैग के साथ साथ थर्मोकोल और स्टायरोफोम से बने एकल उपयोग उत्पादों के उपयोग, उत्पादन एवं बिक्री पर प्रतिबंध लगा दिया है? गुजरात, गोवा, हिमाचल प्रदेश या उत्तराखंड। नेक्स्ट है, किस संस्थान ने अपने अध्ययनों में पाया कि अरब सागर में बढ़ते तापमान के कारण जेलीफिश की संख्या में वृद्धि हुई है? तो इसमें समुद्री मत्स्य अनुसंधान संस्थान, Central Institute of Brackish Water and Aquaculture, राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान या केंद्रीय मत्स्य शिक्षा संस्थान। नेक्स्ट है, अमेरिकी परिवहन विभाग के तहत फेडरल एविएशन एडमिनिस्ट्रेशन ने एक हाइब्रिड ग्राउंड एयर व्हीकल को अनुमति दी है। इसे किसने डिजाइन किया है? टेराफुगिया, टाटा मोटर्स, टेस्ला या जनरल मोटर्स। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा देश सार्क देश का सदस्य नहीं है? अफगानिस्तान, म्यांमार, भूटान या श्रीलंका। नेक्स्ट है, Adani ports and special economic zone ने दिघी पोर्ट लिमिटेड का अधिग्रहण कर लिया है। यह पोर्ट किस राज्य में अवस्थित है? केरल, कर्नाटक, महाराष्ट्र या गोवा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम किस राज्य में निर्मित हो रहा है? केरल, छत्तीसगढ़, उड़ीसा या पंजाब।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में ज्ञानपीठ पुरस्कार की धनराशि कितनी है? सात लाख, आठ लाख, दस लाख या ग्यारह लाख? नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया के शीर्ष रैंकिंग वाले टेनिस खिलाड़ी नोवाक जोकोविच किस देश से हैं? स्पेन, सर्बिया, अमेरिका या फ्रांस? नेक्स्ट क्वेश्चन और अंतिम प्रश्न है, निम्न में से कौन सा राज्य नागालैंड की सीमा को स्पर्श नहीं करता है? अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, असम या मिजोरम? इस तरह से इन दसों प्रश्नों के उत्तर शीघ्र दीजिएगा। आशा करता हूं कि आज का वीडियो भी आप लोगों को अच्छा लगेगा और दोस्तों अच्छा लगे तो प्लीज लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you दोस्तों।